किंद्रिय मंत्रि मंदल के मेरे साथी अर्जुन बुंडा जी पगंशी कुलस्ते जी स्रीमति रेनुका सी जी डॉक्टर भार्ति पवार जी विश्वेश्वर तूडु जी अन्य महनुभाव और देश के अलग-अलग राज्यों से आए मेरे सभी आदि वैसी भाई और बेहनों आप सभी को आदी महोसव की बहुत-बहुत शुब कामना है आज आदी के अमरित महोसव में आदी महोसव देश की आदी विरासत की भव्य प्रस्थूती कर रहा है अभी मुझे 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 मिला देश की आदी वासी परंपरा की इस गवरों साली जांकी को देखने का तरतर के रस तरतर के रंग इतनी खुबसुरत पोशाकें इतनी गवरों मई परंपराएं भिन्ड भिन्ड कलाएं भिन्ड भिन्ड कलाकुर्तियां भाती भाती के स्वाद तरह तरह का संगीत ऐसा लग रहा है जैसे भारत की अनेकता उसकी भव्यता कंदे से कंधा मिलाकर एक साथ खड़ी हो गई है ये भारत के उस अनंत आकास की तरह है जिसने उसकी विवित्ताएं इंड धनुष के रंगों की तरह उभर करके सामने आ जाती है और इंद्र धनुष की एक और विशेस्ताभी है ये अलग रंग रख जब एक साथ मिलते हैं तो प्रकाश पुंज बन जा है जो विश्व को द्रश्टी भी देता है और दिशा भी देता है ये अनंत भिवित्ताएं जब एक भारत स्रेश्ट भारत के सूत्र में पिरोती है तब भारत का भव्य स्वरूप दुनिया के सामने आता है तब भारत अपने सांस्कृतिक प्रकाश से विश्व का मारदर्शन करता है ये आदी महोत्सव विवित्ता में एक तना हमारे उस सामर्थ को नई उच्चाई दे रहा है ये विकास और विरासत विकास और विरासत के विचार को और अधिक जीवन्त बना रहा है मैं अपने आदिवासी भाई बैनों को और आदिवासी हितों के लिए काम करने वाली संस्थाओं को इस आयोजन के लिए बधाई देता हूँ साथियों 21 सदी का भारत सबका साथ सबका विकास के मंत्र पर चल रहा है जिस्ते पहले दूर सुदूर समझा जाता था अब सरकार दिल्ली से चल कर उसके पास जाती है जो पहले खुद को दूर सुदूर समझता था अब सरकार उसे मुख्य धारा में ला रही है बीते आठ नव वर्षों में आदिवासी समाज से जुड़े आदी महोत्सव जैसे कारकम देश के लिए एक अभ्यान बन गए है कितने ही कारकमों का मैं खुद भी हिस्सा बनता हूँ ऐसा इसलिए क्योंकि आदिवासी समाज का हीत मेरे लिए व्यक्तिकत रिस्तों और भावनाओं का विशे भी है जब मैं राजनितिक जीवन में नहीं था एक सामाजी कारकरता के रूप में संगठन के कारकरता के रूप में काम करता था तो मुझे अनेकों राज्यों में और उसमें भी हमारे जनजातिये समू के बीच जाने का आउसर मिलता था मैंने देश के कोने कोने में आदिवासी समाजों के साथ आदिवासी परिवारों के साथ कितने ही सब्तावित्या है मैंने आपकी परंपराओं को करीब से देखा भी है उसे जिया भी है और इनसे बहुत कुछ सीखा भी है गुजरात में भी उमर गाम सेमबा जी तक गुजरात की पूरी पूर्वी पट्टी उस आदिवासी पट्टे में जीवन के एत्यन्त महत्वप्ण वर्ष मेरे आदिवासी भाई बेनों के सेवा में लगाने का मुझे सवभागी मिला था आदिवास्यों के जीवन शहली ने मुझे देश के बारे में हमारी परंपराओं के बारे में हमारी विरासत के बारे में बहुत कुछ सिखाया है इसलिए जब मैं आपके बीच आता हूँ तो एक अलगली तरह का अपनत्व मुझे फील होता है आपके बीच अपनों से जुड़ने का एसास होता है साथियों आदिवासी समाथ को लेकर आदेश जिस गवरों के साथ आगे बढ़ रहा है वैसा पहले कभी नहीं हुआ है मैं जब विदेशी राष्टा देक्षों से मिलता हूँ और उन्हें उपहार देता हूँ तो मेरी कोशिस होती है कि उसमें कुछ न कुछ तो मेरे आदिवासी भाई बहनों द्वारा बनाए गए कुछ न कुछ उपहार होने चाहिए आज भारत पूरी दुनिया के बड़े-बड़े मंचों पर जाता है तो आदिवासी परंपरा को अपनी विरासत और गवरों के रुप में प्रस्तूत करता है आज भारत विश्व को ये बताता है कि क्लाइमेट चेंज ग्लोबल वार्मिंग ऐसे जो ग्लोबल चैलेंजिज है न अगर उसका समाधान आपको चाहिए आएए मेरे आदिवासी परंपराओं की जीवन सहली देख लीजिए आपको रास्ता मिल जाएगा आज जब सस्टेनेबल डिवलप्मेंट की बात होती है कि हम गर्व से कह सकते हैं कि दुनिया को हमारे आदिवासी समाज से जंगलों से नदियों से पहडों से हमारी पीडियों का रिष्टा जोड सकते हैं हम कैसे प्रकृति से समसादन लेकर भी उसे समरक्षित करते हैं उसका सम्वर्ण करते हैं इसकी प्रेड़ा हमारे आदिवासी भाई-बैट हमें लगातार देते रहते हैं और यही बात आज भारत पूरे विश्व को बता रहा है साथियों आज भारत के पारंपरिक और खास कर जन जातिये समाध द्वारा बनाए जाने वाले प्रोडक्स की डिमांड लगातार बढ़ रही है आज पुरवुत्तर के प्रोडक्स विदेशों तक में एक्सपोर्ट हो रहे है आज बैम्बू से बने उत्पादों के गिलोग पुरियता में तेजी से वृद्धी हो रही है आपको याद होगा पहले की सरकार के समय बैम्बू को काटने और उसके इस्तमाल पर कानूनी प्रतिबन लगे हुए थे हम बैम्बू को गास की केटेगरी में ले आए और उस पर सारे जो प्रतिबन लगे थे उसको हमने हटा दिया इससे बैम्बू प्रोडक्स अब एक बड़ी इंडुस्ट्री का हिस्सा बन रहे है ट्राइबल प्रोडक्स जादा से जादा बाजार तक आएं इनकी पहचान बड़े इनकी डिमान बड़े सरकार इस दिशा में लगा भी लगातार काम कर रही है वन धन मिशन का उदारन हमारे सामने है देश के अलग अलग राज्यों में तीन हजार से जादा वन धन विकास केंदर स्थापित किये गए हैं 2014 से पहले ऐसे बहुत कम लगुवन उत्पाद होते थे जो MSP के दाइरे में आते थे अब ये संख्या बढ़कर साथ गुना हो गई है अब ऐसे करीब 90 लगुवन उत्पाद है जिन पर सरकार मिनिमम सपोर्ट प्राइस MSP दे रही है पच्चास हजार से जादा वनधन स्वयम सहायता समोत के जरिये लाखों जन जातिये लोगों को इसका अलाब हो रहा है देश में जो स्वयम सहायता समोत का एक बड़ा नेटवर्क तयार हो रहा है उसका भी फाइदा आदिवासी समाज को हुआ है असी लाख से जादा स्वयम सहायता समोत सेल्प हेल्प ग्रूप्स इस समय अलग अलग राज्यों में काम कर रहे हैं इन समोत में सवा करोर से जादा ट्राइबल मेंबर्स है उसका भी बड़ा लाख आदिवासी महलाओं को मिल रहा है भाई और भहनों आज सरकार का जोर जन जातिय आर्ट्स को प्रमोट करने जन जातिय युवाओं के स्कील को बढ़ाने पर भी है इस बार के बजेट में पारम पारिक कारीगरों के लिए पी एम विश्व कर्मा योजना शुरू करने की गोशना भी की गई है पी एम विश्व कर्मा के तहट आपको आर्थिक सहायता दी जाएगी स्कील ट्रेलिंग दी जाएगी अपने प्रोड़क की मार्केटिंग के लिए सपोर्ट किया जाएगा इसका बहुत बड़ा लाब हमारी युवाओं पीडी को हने वाला है और साथियों ये प्रयास केवल कुछ एक शेत्रों तक सिमित नहीं है हमारे देश में सेंक्रो आदिवासी समुदाय है उनकी कितनी ही परंपराय और हुनर ऐसे है जिन में असीम संभावना एचिपी है इसलिए देश में नए जनजातिये शोद संस्तान भी खोले जा रहे हैं इन प्रयासों से ट्राइबल युवाओं के लिए अपने ही शेत्रों में नए आउसर बन रहे हैं साथियों जब मैं 20 साल पहले गुजरात का मुख्यमंत्री बना था तो मैंने वहाँ एक बात नोट की थी वहाँ आदिवासी बेल्ट में जो भी स्कूल थे इतना बड़ा आदिवासी समुदा था लेकिन पिछली सरकारों को आदिवासी खेत्रों में साइन्स ट्रीम की स्कूले बनाने में प्रात्विक्ता नहीं थी अब सोचिये जब आदिवासी बच्चा साइन्स ही नहीं पड़ेगा तो डॉक्टर इंजिनियर कैसे बनता इस तुनवती का समाधान हमने उस पूरे बेल्ट में आदिवासी खेत्र के स्कूलों में साइन्स की पढ़ाई का इंतजाम करके किया आदिवासी बच्चे देश के किसी भी कौने में हो उनकी सिक्षा उनका भविश्य ये मेरी प्रात्विक्ता है आज देश में एक लव्य मोडल आदिवासी विद्यालेव के संक्या में पांच गुना की वृद्धी हुई है 2004 से 2014 के बीच दस वर्षों में केवल 91 लव्य आदिवासी स्कूल खुले थे लेकिन 2014 से 2022 तक इन आठ वर्षों में पांच सो से जादा एक लव्य स्कूल स्विक्रुत हुए है वर्तमान में इन में 400 से जादा स्कूलों में पढ़ाई शुरू भी हो चुकी है एक लाग से जादा जन जातिये छात्र छात्राएं इन नए स्कूलों में पढ़ाई भी करने लगे हैं इस साल के बजेट में ऐसे स्कूलों में करीब करीब 40,000 से भी जादा सिक्षकों और कर्मुचारियों को बर्ती की भी गोषणा की गई है अनुसुचित जनजाति के युवाओं को मिलने वाली स्कॉलर्शिप में भी दो गुने से जादा की बड़ोत्री की गई है इसका लाप तीस लाख विद्यार्दियों को मिल रहा है साथियों आदिवासी युवाओं को भाषा की बाधा के कारण बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता था लेकिन नई राष्ट्रिय शिक्षानिती में मात्र भाषा में पढ़ाई के विकल्प को भी खोल दिये गए हैं अब हमारे आदिवासी बच्चे आदिवासी युवा अपनी भाषा में पढ़ सकेंगे आगे बढ़ सकेंगे साथियों देश जब आखरी पाइदान पर खड़े व्यक्ति को अपनी प्रात्विक्ता देता है तो प्रगति के रास्ते अपने आप खुल जाते हैं हमारी सरकार वन्चीतों को वरियता वन्चीतों को वरियता यही मंत्र को लेकर देश विकास के लिए नए आयाम छू रहा है सरकार जिन आकांची जिला आकांची ब्लॉक को विक्सित करने का प्यान चला रही है उसमें जादातर आदिवासी बाहुले इलाके हैं इस साल के बजेट में अनुसुचित जनजातियों के लिए दिया जाने वाला बजेट भी 2014 की तुलना में पांच गुना बढ़ा दिया गया है आदिवासी खेत्रों में बहतर आदुनिक इंफ्रास्टेक्टर बनाये जा रहा है आदुनिक कनेक्टिविटी भरने से परियटन और आयके अउसर भी बढ़ रहे हैं देश के हजारों गाउं जो कभी वामपन थी उग्रवाद से प्रभाविच थे उन्हें अब 4G कनेक्टिविटी से जोड़ा जा रहा है यानि जो युवार अलग थलग होने के कारण अलगावाद के जाल में फच जाते से वो अब इंटरनेट और इंफ्रा के जरिए मुख्यधारा से कनेक्ट हो रहे हैं ये सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास इसकी वो मुख्यधारा है जो दूर सुदूर देश के हर नागरिक तब पहुंच रही है ये आदि और आदिनिक्ता के संग्यम की वो आहट है जिस पर नए भारत की बुलन इमारत खड़ी होगी है साथियों बीते आठ नव वर्षों में आदिवासी समाज की यात्रा इस बदलाव की साक्षी रही है कि देश कैसे समानता और सम्रस्ता को प्रात्फिक्ता दे रहा है आज आदि के बाद 75 वर्षों में पहली बार देश का नेत्रुत्वा एक आदिवासी के हाथ में है पहली बार एक आदिवासी महिला राष्ट्पतीजी के रूप में सर्वोच पत पर भारत का गवरो बढ़ा रही है पहली बार आज देश में आदिवासी इत्यास को इतनी पहचान मिल रही है हम सब जानते हैं कि देश्ट की आजादी के लड़ाई में हमारे जन जाती है समाज के उनका कितना बड़ा योगदान रहा है कितनी बड़ी भूमिका निवाई थी लेकिन दसकों तक इतियास के उन स्वानिम अध्यायों पर वीर विरांग नओ के उन बलिदानों पर परदा डालने के प्रयास होते हैं अब हमरुत महोसों में देश्ट ने अतित के उन भूले बिसरे अध्यायों को देश्ट के सामने लाने का बिड़ा उठाया है पहली बार देश्ट ने भगवान बुर्शा मुंडा की जन्म जैंति पर जन जातिये गौरव दिवस मनाने की शुरुवात की है पहली बार अलग-अलग राज्यों में आधिवासे स्वतंत्रता सेनानी मुज्यम खोले जा रहे है पिछले सारी मुझे जारखन के राची में भगवान बिर्शा मुंडा को सबर्वित मुज्यम के लोकारपन का आउसर मिला था ये देश में पहली बार हो रहा है लेकिन इसकी छात आने वाली कई पीडियों में दिखाई देगी ये प्रेणा देश को कई सद्यों तक दिशा देगी सात्यों हमें हमारे अतीद को सहजना है वर्तमान में करते विभावना को सिखर पर ले जाना है और बविश्य के सपनों को साकार करके ही रहना है आदी महोत्सव जैसे आयोजन इस संकल्प को आगे बढ़ाने का एक मजबुत माज्यम है हमें इसी एक अभियान एक अभियान के रूप पे आगे बढ़ाना है एक जनांदोलन बनाना है ऐसे आयोजन अलग-अलग राज्यों में भी जादा से जादा होने चाहिए साथियों इस वर्ष पुरा विश्व भारत की पहल पर इंटरनेशनल मिलेट येर भी मना रहा है मिलेट्स जिसे हम आमतोर भाशा में मोटे अनाथ की रुप में जानते हैं और सदियों से हमारे स्वास्त के मूल में ये मोटा अनाथ था और हमारे अधिवासी भाई बेन के खान पान का वो प्रमुग हिस्सा हो रहा है अब भारत ने ये मोटा अनाथ जो एक प्रकार से सुपर फूड है इस सुपर फूड को स्री अन्न की पहचान दी है जैसे स्री अन्न बाजरा, स्री अन्न ज्वार, स्री अन्न रागी ऐसे कितने ही नाम है यहाँ के महोचसों के फूड स्टॉल पर भी हमें स्री अन्न का स्वाध और सुगंद देखरे को मिल रही है हमें आदिवासिक खेत्रों के श्री अन्न का भी जादा से जादा परचार परशार करना है इसमें लोगों को स्वास्त काण राप तो होगा ही आदिवासी किधानों की आई भी बढ़ेगी मुझे बरोसा है अपने इन प्रयासों से हम साथ मिलकर विश्षीद भारत के सपने को साकार करेंगे और जब मैं आज मंत्राले ने दिल्ली में इतना बड़ा आयोजन किया है देश भरके हमारे आदिवासी भाईवें अने एक विवितदा पूर्ण चीजे बना करके हाँ लाए है खास करके खेत में उत्पादन उत्तम चीजे यहां लेकर के आये है मैं दिल्ली वासियों को हर्याना के नदिके गुरुग्राम बगएरे इलाके के लोगों को उत्तर प्रदेश के नोएडा गाजियाबाद के लोगों को आज यहां से सारवजनी गुरुप से आगरह करता हूँ जरा दिल्ली वासियों को विशेस आगरह करता हूँ कब बड़ी तादाज में आईए आने वाले कुछ दिन ये मेला खुला रहने वाला है आप देखिए दूर सुदूर जंगलों में इस देश की कैसी कैसी ताकते देश का भविश्य बना रही है जो लोग हेल्स कॉंसियफ है जो डाइनिंग टेबल की हर चीज में बहुत ही सतर्क है विशेस करके ऐसी माताओं बहनों से पराग रहे हैं का आप आईए हमारे जंगलों की जो पैदावरे हैं वो शारीक पोषण के लिए कितनी सम्रुत है आप देखिए आपको लगेगा और भविश में आप लगातार वही से बंगवाएगे अब जैसे यहां हमारे नौर्टिस की हल्दी है खास करके हमारे मेगाले से उसके अंदर जो नौर्टिस्टनल वैल्यूज है वैसी हल्दी शायद दुनिया में कहीं नहीं है अब जब रेखते हैं पता चलता है तो रखता है हाँ अब हमारे कीचल में यही हल्दी वह मुप्योग करेंगे और इसलिए मेरा विशेद आग रहे है दिल्ली हर्याना और उत्तर प्रदेश के जो इलाके यहाँ पास-पास में है वो यहाँ आए और मैं तो चाहूंगा दिल्ली दम दिखाएं कि मेरे आदिवासी भाईवें जो चीजे लाके आए एक भी चीज उनको वापिस ले जाने का मोका नहीं मिलना चाहिए सारे के सारे यहाँ विक्री हो जानी चाहिए उनको एक नया उत्सा मिलेगा हमें एक संतोस मिलेगा आईए हम मिल करके इस आदि महोसों को चीरस मरनिय बना दे यादगार बना दे बहुत सफल बना करके रखें आप सबको मेरी तरप से बहुत बहुत शुप कामरा है बहुत बहुत धन्यवाद